नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम 2005 RTI act 2005 के तहत हम लोग राज्य सूचना आयोग से भी सूचना मांग सकते हैं। इसलिए हम RTI कार्यकर्ता, RTI आवेदक को राज्य सूचना आयोग से भी इन बिंदुओं पर अवश्य सूचना मांगनी चाहिए। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो निःशुल्क लाल कलर का बटन दबाकर सब्सक्राइब का सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन पर दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि इसे हर भारतीय आसानी से जान सके और अपने अधिकार का उपयोग राज्य सूचना आयोग के समक्ष भी कर सके और उस पर कुछ दबाव भी बनाया जा सकता है, जिससे हम लोगों की सुनवाई नियमानुसार हो सके, क्योंकि बहुत अधिक शिकायत आ रहा है कि सूचना आयोग भी ठीक से सुनवाई नहीं कर रहा है और पीआईओ को बचाने का, पक्षपात करने का शिकायत मुझे कई आवेदक के द्वारा तथा कई कमेंट में या कहीं कॉल करके आया था। इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ कि आप लोग सभी राज्य सूचना आयोग से भी इन बिंदुओं पर सूचना अवश्य मांगें। मैंने यहाँ अपनी माँ के नाम से एक सूचना आयोग में जाकर इसका फॉर्मेट भरकर जमा करवाया है, जिसका मोहर दस्तखत सहित रिसीविंग है। आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, आप लोग भी अवश्य इस तरह सूचना आयोग से सूचना मांगें। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, राज्य सूचना आयोग बिहार पटना से यह संबंधित है, इसलिए आप अपने अपने राज्य का यहाँ पता लिखेंगे, नाम लिखेंगे, पूरा पता लिखेंगे। मांगी गई सूचना का ब्यौरा। पहला, सूचना आयोग द्वारा RTI act 2005 के तहत द्वितीय अपील एवं शिकायत बाद का डिसीजन जिस प्रक्रिया द्वारा किया जाता है उसका प्रमाणित प्रतिलिपि उपलब्ध कराएं। दूसरा, धारा 18 के तहत दायर शिकायतवाद में शिकायतकर्ता से पीआईओ का नाम एवं वर्तमान पता जिस नियमों एवं आदेशों के तहत पूछा जाता है उसकी प्रमाणित प्रति दी जाए। तीसरा, क्या सूचना आयोग को धारा अठारह एक के तहत दायर शिकायतवाद में पीआईओ का नाम व वर्तमान पता संबंधित विभाग से जानने पूछने का अधिकार नहीं है?
किसी भी कार्यालय या विभाग के कार्यालय में न तो लोक सूचना पदाधिकारी का नाम दर्शाया जाता है, न ही लोक सूचना पदाधिकारी अपने प्रतिवेदन में अपना नाम लिखते हैं। तो शिकायतकर्ता इस संबंध में कैसे जानकारी प्राप्त कर सकता है? इस संबंध में पूरी जानकारी दें। चौथा, आयोग में दायर द्वितीय अपील या शिकायतवाद के निष्पादन में rti act 2005 के तहत अधिकतम कितने दिनों में निष्पादन करने का प्रावधान है, इसकी भी प्रमाणित प्रति दी जाए। इस प्रकार हम लोग अपने अपने सूचना आयोग से भी कुछ बिंदुओं पर जानकारी ले सकते हैं और उस आधार पे हम लोग सुनवाई में अपना प्रतिवेदन ससमय रखकर अपनी सुनवाई ठीक ढंग से कर सकते हैं। यह मैंने सूचना आयोग में जमा करवाया है। देख लीजिए, डेट है बाईस नौ दो हज़ार बाईस। अभी तक मुझे सूचना नहीं मिली है। एक माह के अंदर मुझे निःशुल्क दी सूचना दी जाएगी, क्योंकि मैंने यहाँ राशन कार्ड संख्या, राशन कार्ड गरीबी रेखा वाला लगा के दिया है। इसलिए इस प्रकार हम लोग सूचना आयोग से भी निःशुल्क सूचना ले सकते हैं। आप लोग अवश्य इसका प्रयोग करें। मेरे इस चैनल पर अगेंस्ट करप्शन नाम से प्लेलिस्ट भी है, या मस्ट यूज RTI करके भी एक नया प्लेलिस्ट मैंने बनाया है। इस प्रकार आप लोग सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाकर अधिक से अधिक जानकारी इस प्रकार की ले सकते हैं और अपने अधिकार का प्रयोग अवश्य करें, जिससे कि भारत में हो रहे भ्रष्टाचार में कुछ कमी आवे। जय हिंद।